आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो हमारा क्वेश्चन है the correct order of increasing bond length of F2, N2, Cl2 and O2 is। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया? हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया कि बॉन्ड लेंथ का इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या होना चाहिए फ्लोरीन, नाइट्रोजन, क्लोरीन और ऑक्सीजन के केस में। तो सबसे पहले अगर हम फ्लोरीन को देखें तो फ्लोरीन की वैलेंसी क्या होती है? वन होती है। तो ये एक इलेक्ट्रॉन अपने जो नेबर फ्लोरीन एटम होता है उसके साथ क्या करता है? बॉन्ड बना लेता है। तो इनके बीच में वन वन इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं। वहीं नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन की वैलेंसी थ्री होती है, तो दोनों नाइट्रोजन के बीच में तीन बॉन्ड बनते हैं, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे बनता है इस केस में। क्लोरीन भी एक हैलोजन है तो इसकी वैलेंसी वन होती है और ये भी वन वन इलेक्ट्रॉन शेयर करता है। ऑक्सीजन की वैलेंसी टू होती है, यानी कि ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर करता है। तो ऑक्सीजन के बीच में दो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होती है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि जितना अगर सिंगल बॉन्ड होगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा तो बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। वहीं डबल बॉन्ड के केस में क्या हो जाएगा? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सिंगल से क्या होगा? ज्यादा हो जाएगा। सिंगल से ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसमें हो जाएगा? डबल बॉन्ड में हो जाएगा, और इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, घट जाएगी। इसकी बॉन्ड लेंथ सिंगल बॉन्ड से कम हो जाएगी। वहीं ट्रिपल बॉन्ड की बात करें तो ट्रिपल बॉन्ड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे ज्यादा हो जाएगा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? सबसे ज्यादा हो जाएगा, और बॉन्ड लेंथ इस केस में मिनिमम हो जाएगी क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से बॉन्ड घट जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि हम जान सकते हैं कि दो सिंगल बॉन्ड वाले कंपाउंड्स दिए गए हैं और एक ट्रिपल और एक डबल बॉन्ड का। तो यानी कि F2 और Cl2 में जो है अब इसमें किसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी? तो फ्लोरीन और क्लोरीन के केस में अगर हम देखें तो फ्लोरीन क्या है? फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। हम जानते हैं most electronegative element in the periodic table कौन सा है? फ्लोरीन है। तो फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से क्या है, इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे ज़्यादा है और इसी वजह से इसमें बॉन्ड लेंथ क्या है, सबसे कम है। तो जो ऑर्डर हो जाता है वो क्या हो जाता है, सबसे कम बॉन्ड लेंथ नाइट्रोजन की होगी क्योंकि इसमें ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो सबसे कम बॉन्ड लेंथ किसकी है? नाइट्रोजन की। उससे उससे ज्यादा किसकी है बॉन्ड लेंथ? उससे ज्यादा ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ है क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो डबल बॉन्ड बना रहा है। उसके बाद फ्लोरीन की आ जाती है। फ्लोरीन की क्यों? क्योंकि फ्लोरीन जो है ये इसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी क्लोरीन से, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर ज़्यादा होगा और आखिरी में आ जाता है क्लोरीन, तो क्लोरीन की बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा होगी। तो जो हमारा बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर आ जाता है वो कुछ इस तरीके से आ जाता है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, क्लोरीन। तो इसमें अगर हम देखें ऑप्शंस में तो ऑप्शन नंबर टू ही ऐसा ऑप्शन है जो हमारे आंसर से मैच कर रहा है, इसलिए जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है option number two. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।